नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारे 12th और 13 February के जो Explained और एक, जो हमारी बची हुई जो न्यूज़ थी वो हम छूट चुकी थी हमारी, तो वो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं 12 तारीख का न्यूज़पेपर, जिसमें हम Explained page पे तीन आर्टिकल्स है, तीनों को देखेंगे। पहला तो Goa की हिस्ट्री और उससे रिलेटेड क्या Politics अभी चल रही है। दूसरा हम देखेंगे कि Winter Olympics में पार्टिसिपेट करने के लिए India की तरफ से कौन गए हुए हैं और क्या उन क्या स्टेटस है, क्या उनका क्या मतलब परफॉर्मेंस रहा उस पॉइंट ऑफ व्यू से। और तीसरा हम देखेंगे कि न्यूक्लियर फिशन की बजाय न्यूक्लियर फ्यूज़न से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करना कितना एफिशिएंट है और क्या इसमें अभी ब्रेक थ्रू, that means क्या इसमें सफलता मिली है, वो जानेंगे। तो सबसे पहला है Politics and History in Goa, वो जानते हैं डिटेल में। तो फर्स्ट जो आर्टिकल है that is related to Goa's history and Politics. देखो Goa में मंडे से, अभी ये मंडे का मतलब कल शुरू हो चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है, ये 12 तारीख का न्यूज़पेपर है ना, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से है। तो इसमें बताया क्या गया है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने अपनी एक स्पीच में अपना एक एड्रेस कर रहे थे, तो उसमें ये बोला कि पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने मिलिट्री ऑपरेशन कंडक्ट करने में बहुत डिले कर दिया था Goa में, क्योंकि वहाँ पर जो कॉलोनियल रूल था, जो पोर्चुगीज़ का रूल चल रहा था, उसको ख़त्म किया जा सकता था मिलिट्री ऑपरेशन के बेसिस पे जब हम इंडिपेंडेंट हुए थे 1947 में। बोले इसको करने में बहुत लंबा टाइम बिता दिया। तो ऐसे में पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का 1955 के इंडिपेंडेंस डे का स्पीच था, उसमें उन्होंने ये कहा था कि हमारे देश में हम जिस तरीके का एक मुहिम चला करके बैठे हैं, मतलब आपको पता है उस टाइम पर हम इंडिपेंडेंट हुए ही थे, तो हमने नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की तरफ हमने रुख रखा था। तो ऐसे में हम एक पीसफुल कंट्री रहना चाहते थे, कैसे भी करके कोई मिलिट्री ऑपरेशन कंडक्ट नहीं करना चाहते थे। तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने अपने स्पीच में ये कहा था कि हमारा किसी भी तरीके से कोई टेंडेंसी नहीं है कि हम इंडियन आर्मी को भेजें और Goa को लिबरेट कराएं, पोर्चुगीज़ को वहाँ से भगाएं। और उसमें आप देखो कि उस टाइम पर आप देखोगे एक वायलेंट आउटब्रेक बताया जा रहा है कि बोला 25 इंडिविजुअल्स है ना, उनको पोर्चुगीज़ आर्मी के द्वारा मार गिराया गया था Goa महाराष्ट्र बॉर्डर पे, ठीक है। बोलो उसमें कुछ ऐसे थे जो सत्याग्रही थे, सत्याग्रही का मतलब वो लोग जो कि Goa को लिबरेट करवाना चाह रहे थे। तो बोलो उन लोगों को बचाने के लिए प्राइम मिनिस्टर ऑफ India उस टाइम पर जवाहरलाल नेहरू ने नेहरू जी ने कोई कदम नहीं उठाए। अब इस बात को लेकर के बहुत ज़्यादा इको बन गया, अमित शाह जी ने भी अपनी तरफ से ट्वीट कर दिया और बीजेपी का जो एक पूरा ग्रुप है उन्होंने भी कर दिया। और कांग्रेस है वो ये कहती है कि भाई आप अपने जो आपका जो एटीट्यूड है वो थोड़ा ठीक करो। तो देखो Goa का फ्रीडम मूवमेंट क्या है वो हमारे लिए ज़रूरी है जानना। देखो 1510 में Goa जो है वो पोर्चुगीज़ की कॉलोनी बन गई थी। उस टाइम पर जो Goa को एक कहते हैं ना कि पकड़ बनानी शुरू की थी कॉलोनी की तरह Goa पे पोर्चुगीज़ ने, तो उस टाइम पर एडमिरल अफोंसो डे अल्बुकर्क, ठीक है, वो यहाँ पर आए थे और उन्होंने, उसने डिफीट कर दिया था बीजापुर के सुल्तान यूसुफ आदिल शाह को। फिर उसके बाद में Goa को अपनी पकड़ में ले लिया। फिर आप देखो अगली लगभग साढ़े चार सौ सालों तक आप देखोगे Goa गुलाम बनता बना रहा है, मतलब पोर्चुगीज़ का वहाँ पर पकड़ बनी रही। तो ऐसे में एशिया में अगर कोई सबसे लंबे समय तक कोई गुलामी की गिरफ्त में रहा तो वो टेरिटरी रही Goa की, ठीक है। फिर आप देखोगे कि Goa में बहुत सारी ग्लोबल पावर्स का तो कॉन्फ्लिक्ट था ही, that means आप देख सकते हो यू इंग्लिश, एक तरफ इंग्लिश थे, एक तरफ पोर्चुगीज़ थे। इसके अलावा रीजनल कंपटीशन भी कंटिन्यू था। तो ऐसे में Goa की खुद की एक अलग आइडेंटिटी बन गई, अलग ही वहाँ के लोगों की खुद की एक बिहेवियर बन गया वहाँ के लोगों का, ठीक है। तो ऐसे में जब ट्वेंटियथ सेंचुरी स्टार्ट हो रही थी, मतलब हम बात कर रहे हैं 1901 से बाद की बातें, ठीक है, तो Goa में एक अपसर्ज होने लग गया था नेशनलिस्ट सेंटिमेंट्स का पोर्चुगीज़ के अगेंस्ट में, एग्जैक्टली वैसे ही जैसे कि ऑल ओवर India ब्रिटिशर्स के खिलाफ में जो एक फ्रीडम स्ट्रगल हमने स्टार्ट कर दिया था प्रॉपर। तो ऐसे में आप देखो कि Goa में जो ये मेन इंडिविजुअल जिसने पोर्चुगीज़ को भगाने की बात की गई, उस बंदे का नाम था जिसको स्टॉलवार्ट बोला जाएगा, that means कि जिसने लीड रोल प्ले किया, जिसका नाम था त्रिस्ताओ दे बरगाना कुन्हा, बरगैन का कुना, जिनको अभी सेलिब्रेट भी किया जाता है एक लीडर के तौर पे, फादर ऑफ गोवन नेशनलिज्म, ठीक है। राष्ट्रवाद की भावना इसी ने शुरू की थी Goa में। फिर आप देखो Goa में भी नेशनल कांग्रेस, Goa के लिए भी नेशनल कांग्रेस स्टैब्लिश कर दी जाती है जब कोलकाता सेशन चल रहा होता है ना इंडियन नेशनल कांग्रेस का 1928 का, ठीक है, कलकत्ता सेशन, उसी में Goa नेशनल कांग्रेस स्टैब्लिश कर दी जाती है। और आप देखोगे इस टाइम पर पीक पे था नेशनलिज्म Goa में। उसी टाइम पर राम मनोहर लोहिया जी जो कि सोशलिस्ट लीडर थे, उन्होंने भी 1946 में एक हिस्टोरिकल रैली निकाली Goa में कि भाई यहाँ पर लोगों को सिविल लिबर्टीज़, फ्रीडम या फिर Goa India के साथ इंटीग्रेट करने की ज़रूरत है। तो ऐसे में फ्रीडम स्ट्रगल को पीक पे ले जाया गया। ये अपने आप में वाटरशेड इवेंट कंसिडर किया जाता है जो कि राम मनोहर लोहिया जी की लीडरशिप में वहाँ पर इम्प्लीमेंट किया गया। कहाँ पर? Goa में। फिर इसके अलावा आज़ाद गोमंतक दल, एक ये लिबर मतलब Goa की लिबरेशन के लिए फाइट करने वाला एक ग्रुप इमर्ज होके आता है। उस, इस ग्रुप में से एक लीडर प्रभाकर सिनारी, ये तो अभी भी जिंदा हैं, ठीक है। तो इनसे जब पूछा गया तो आगे इंटरव्यू की एक्सर्प्ट्स बताएंगे कि क्या इनके स्टेटमेंट थे। तो इस तरीके से Goa में सिस्टम चल गया। अब हमने Goa पर ध्यान क्यों नहीं दिया 1947 के बाद से, उसके पीछे कारण था, सबसे पहली चीज़ इंडिपेंडेंस हुई तो आते ही बहुत सारे कॉम्प्लेक्स फैक्टर्स शुरू हो गए, उनमें से एक था पार्टीशन। पार्टीशन के बाद में पाकिस्तान के साथ में कॉन्फ्लिक्ट, तो बॉर्डर डिस्प्यूट इशू हो गए, तो उसके बाद में हम उसी में उलझे रह गए। इवन गांधी जी ने यहाँ तक कह दिया था कि अभी भी बहुत सारा ग्राउंड वर्क करना बाकी है Goa में, जिससे कि लोगों की कॉन्शियसनेस जगाई जाए, उनको ये बताया जाए कि भाई आप भी लिबरेट हो जाओ। तो इस केस में गांधी जी ने भी अपनी तरफ से काम करने की कोशिश की, बट आउटकम कुछ मिला नहीं। फिर आपको बताया गांधी जी का असैसिनेशन कर दिया गया था।
फिर Goa स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, ये 1946 से 61 तक चलता है। इसमें नेशनल कांग्रेस Goa, आज़ाद गोमंतक दल, इन्होंने मिलकर के अपनी तरफ से बहुत एफर्ट्स लगाए कि कैसे भी करके पोर्चुगीज़ को वहाँ से भगाया जाए। ठीक है, तो इस केस में आप देखो कि पोर्चुगीज़ की कॉलोनी सिर्फ एक Goa ही नहीं थी, उसके अलावा दादरा दादरा नगर हवेली, दमन दीव ये भी थे। तो ऐसे में दादरा नगर हवेली को तो लिबरेट फिर भी करवा लिया था एजीडी ने, ठीक है, पर वही चीज़ अभी भी Goa पे पकड़ बनी हुई थी। अब सवाल ये था कि नेहरू जी ने कदम क्यों नहीं उठाए एकदम कड़क, वो जानते हैं हम। सबसे पहला मुद्दा तो ये कि हम पीसफुल कंट्री के तौर पे हमारी इमेज क्रिएट कर रहे थे कि हमें मारकाट से बिल्कुल भी पसंद नहीं है और एक पीस एग्जिस्ट होनी चाहिए पूरे वर्ल्ड में। पर आप देखो कि पोर्चुगल जो है उसने अपना दिमाग लगाना शुरू कर दिया था। 1951 में पोर्चुगल ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज किया और Goa पे अपनी कॉलोनियल पोजीशन को एक तरीके से आप कह सकते हो कि Goa पे अपनी जो पकड़ थी ना उसको कॉलोनियल ना बता करके अपना एक टेरिटरी बताना शुरू कर दिया 1951 में, जिसका मेन टारगेट क्या था पोर्चुगल का कि कैसे भी करके Goa के जो अथॉरिटीज़ हैं उनके द्वारा Northern Atlantic Treaty Organisation NATO, जो कि मिलिट्री अलायंस था यूएसएसआर के अगेंस्ट में, उसका मेंबर बनाना चाह रहा था पोर्चुगल किसको, Goa को। इससे क्या हो जाता कि Goa पर अगर अगर Goa पर इंडियन मिलिट्री अटैक करती तो आपको पता है नेटो क्या किस किस प्रिंसिपल पे काम करता है कि किसी भी एक कंट्री पे अटैक होता है तो नेटो नेटो मेंबर्स का ये मानना होता है कि सब पर एक साथ अटैक हुआ है तो वो रिटेलिएट कर सकें। तो ऐसे में मिलिट्री अलायंस के मेंबर के तौर पे Goa को एक तरीके से पुश करना चाह रहा था पोर्चुगल, पर इसमें जो नेटो के दूसरे मेंबर्स थे ना उन्होंने मना कर दिया कि बोले ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है। तो नेहरू जी ने देखो फिर बाद में बायलैटरल डिप्लोमेटिक मेजर्स अपनाए कि पोर्चुगल के साथ में प्रॉपर नेगोशिएशन कर लिए जाएं और Goa का पीसफुल ट्रांसफ़र हो जाए पोर्चुगल की जो अथॉरिटीज़ है उनसे इंडियन अथॉरिटीज़ के पास में, पर ऐसा कुछ हुआ नहीं। और इसी टाइम पर 1955 का इंडिपेंडेंस डे का जो स्पीच था वो अभी नरेंद्र मोदी जी ने जो कोट किया, शुरू में हमने जो देखा कि भाई हम एक पीसफुल कंट्री कंटिन्यू के तौर पे कंटिन्यू करना चाह रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें फिर आ, सामने आ गई, जिसमें ये था कि महाराष्ट्र Goa बॉर्डर के पास में लगभग 25 जनों की डेथ हुई, जिनमें जिनको मार दिया गया था पोर्चुगल की मिलिट्री के द्वारा, ठीक है, Goa में जो डिप्लॉयड थी, जिसमें सोशलिस्ट, कम्युनिस्ट और कुछ आरएसएस के मेंबर्स थे, ठीक है। पर आप देखो फिर उसके बाद में टाइम बीतता है, 1961 दिसंबर में मिलिट्री ऑफेंस कंसिडर होता है, कंसिडरेशन में आता है, अटैक किया जाता है और Goa को फिर लिबरेट करा लिया जाता है। तो ऐसे में सवाल ये आ जाता है कि मतलब आपने मिलिट्री कंडक्शन तो अल्टीमेटली किया, पर वही चीज़ है कि ग्रेजुअली किया, बट देखो इंटीग्रेशन तो अल्टीमेटली नेहरू जी के रिजीम के टाइम पे ही हो गया था। फिर यहाँ पर एक पॉलिटिकल साइंटिस्ट है डीपी सिंघल, जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ क्वींसलैंड ऑस्ट्रेलिया, वहाँ पर उन्होंने अपना पेपर पब्लिश किया जिसमें ये बताया कि जिस तरीके से India नैम का मेंबर था और जो एफ्रो एशियन यूनिटी थी उसका भी कहीं ना कहीं दोनों एंगल से एक असर आ रहा था। नैम का तो इसलिए क्योंकि नैम में प्रिंसिपल क्या था कि भाई जो भी कॉलोनियल कॉलोनीज़ हैं उन कॉलोनीज़ को फ्रीडम दिलाई जाएगी। दूसरा, एफ्रो एशियन यूनिटी के हिसाब से ये कि अफ्रीका और एशिया के बीच में जो एक लिंक था उसमें ये था कि दोनों दोनों एरियाज़ में बहुत ज़्यादा कॉलोनियल पावर्स अपना डोमिनेंस क्रिएट कर चुकी थी। तो अफ्रीकन कंट्रीज़ का क्या सोचना था कि इंडिया अगर Goa पे अटैक कर दे तो पोर्चुगीज़ हार जाएंगे वहाँ पर, और ऐसा माना जाता था कि अगर Goa पोर्चुगीज़ के हाथ से निकल गया तो पोर्चुगीज़ की वो सारी कॉलोनीज जो कि अफ्रीका में लोकेटेड थी वो भी फ्रीडम गेन कर लेंगी। तो इस तरीके से एक मॉरल प्रेशर भी इंडिया पे बन रहा था। तो ऐसे में इंडियन काउंसिल ऑफ अफ्रीका उस सेमिनार के तौर पे जो पोर्चुगीज़ कॉलोनीज़ को लेकर के बातचीत हुई थी उसमें ये फाइनलाइज हुई कि वाकई में इंडिया को एक मिलिट्री कैंपेन कंडक्ट कर लेना चाहिए, इससे अफ्रीकन कंट्रीज़ भी लिबरेट हो जाएंगे, पोर्चुगीज़ को वहाँ से भगाना आसान हो पाएगा। तो ऐसे में 19 दिसंबर 1961 को अटैक हुआ और दो दिन के अंदर अंदर Goa को लिबरेट करा लिया गया। फिर देखो डिबेट 2022 में क्या चल रहा है जो हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं, ठीक है। पर कहा यह जा रहा है कि Goa को लिबरेट हुए भाई 60 साल से ज़्यादा हो गया, आप फालतू की Politics क्यों कर रहे हो, आगे बढ़ो ना, क्यों आप पीछे देख रहे हो घूम के, ठीक है। ये है पूरा मुद्दा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट जो आर्टिकल है that is कि 5 सेकंड में 11 मेगावाट Electricity Produce कर ली, ये अपने आप में बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू है और इसमें मेन काम है एक तरीके से न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। देखो दो तरीके की एक्टिविटीज़ होती है जब न्यूक्लियर पावर की हम बात करते हैं, एक तो होता है न्यूक्लियर फिशन, एक होता है फ्यूजन। फ्यूजन का मतलब हो गया कि दो छोटे-छोटे न्यूक्लियर्स को मिला करके, मतलब न्यूक्लियस को मिला करके फिर आप एक बड़ा एटम या बड़ी न्यूक्ली बनाते हो, ठीक है। और दूसरी तरफ फिशन, फिशन में क्या होता है कि बड़े को तोड़ करके दो छोटे-छोटे में आप डिवाइड कर देते हो। तो मुद्दा क्या है कि अभी यूनाइटेड किंगडम के कुछ साइंटिस्ट ने largest amount of energy produce किया थोड़ी सी देर में, 5 सेकंड के टाइम में ही, और वो मेन मेथड था वो किस पे बेस्ड था, न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन। ये एग्जैक्टली वही रिएक्शन है जो कि सन सरफेस पे कंडक्ट होती है, जिसमें क्या होता है सन या फिर मान लो दूसरे जो स्टार्स हैं जो शाइन करते हैं, जो एनर्जी एमिट करते हैं, ठीक है ना, उसमें क्या होता है कि छोटे जो न्यूक्लियस होती हैं उनको मर्ज करवाया जाता है, हाई टेम्परेचर पे मर्ज होती हैं और बड़ी न्यूक्लियस बनती है, ठीक है। तो बोला ऐसा ही कुछ अभी, अ, यूके के साइंटिस्ट ने अचीव किया है, ठीक है। न्यूक्लियर रिएक्टर जो है आपको बता ही दिया मैंने ये कि फिशन प्रोसेस में तो क्या होता है, स्प्लिट किया जाता है, अ, हैवियर एटम को लाइटर एटम्स में, और जबकि दूसरा जो फ्यूज़न होता है उसमें लाइटर जो एटम्स हैं उनको एक साथ ला करके और फिर बाद में उनको फ्यूज़ किया जाता है, एक साथ ला करके और बड़ा एटम बना दिया जाता है। जैसे कि यहाँ पर बताया जाए तो हाइड्रोजन के दो आइसोटॉप्स जो कि हैवी हैं, ठीक है, एक तो यहाँ पर आप देख सकते हो ड्यूटेरियम और एक है ट्राइटियम, इन दोनों को जब मर्ज कराया गया तो हीलियम न्यूक्लियस बन जाएगा। अब हीलियम न्यूक्लियस बना तो उसके साथ में 4 गुना ज़्यादा एनर्जी रिलीज हुई। अगर उसी टाइम पर उसी क्वांटिटी में अगर यूरेनियम एटम को ब्रेक करवाया जाता तो उसके कंपैरिजन में 4 गुना ज़्यादा। इसका मतलब आपको पता पड़ गया कि यहाँ पर एनर्जी प्रोडक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा है, मतलब एनर्जी एफिशिएंट होता है न्यूक्लियर फ्यूज़न, ये चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है। अब फिर बात आ जाती है क्वेस्ट फॉर फ्यूज़न एनर्जी। आगे इसमें अगर देखें तो किस तरीके से ये एक प्रोग्राम चल रहा है कि कैसे पूरा वर्ल्ड इस क्लीन एनर्जी की डिमांड कर रहा है। देखो आपको पता है क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी बन गया है, तो उस केस में हमारे पास में क्लाइमेट को भी हमें हार्म नहीं पहुंचाना है, एनवायरमेंटल पॉल्यूशंस भी क्रिएट नहीं करने हैं, ये सारी चीज़ें चलते चलते हमें आगे बढ़ना है। तो एनर्जी हार्नेस करने का जो टारगेट है उसमें फ्यूज़न एक अपने आप में प्रॉमिसिंग ऑप्शन है। पर सवाल क्या है कि सन पे कितना टेम्परेचर, आपको पता है 6000 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर रहता है। तो ऐसे में अगर आप टेम्परेचर हाई मेंटेन करना चाहो तब जा कर के न्यूक्लियर फ्यूज़न हो पाए, तो उसके लिए आपको टेम्परेचर रिक्वायरमेंट होती है few hundred million degree Celsius. इसके लिए एग्जैक्टली उतना ही टेम्परेचर हो गया जैसे कि सन के कोर में, बिल्कुल सन के सेंटर में कितना टेम्परेचर है। इसके अलावा आप देखो इतना टेम्परेचर बनाना कोई आसान काम नहीं है। दूसरी चीज़ अगर देखें तो इतने ज़्यादा हाई टेम्परेचर हाई हीट के ऊपर जो मशीनरी या इक्विपमेंट है वो स्टेबलाइज रह पाएगी या नहीं, वो भी अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज रहता है। तो ये महंगा बहुत ज़्यादा है क्योंकि आपको पता है कि हाई टेम्परेचर पे जो एटम होता है वो क्या करता है, या तो अपनी टेंडेंसी के हिसाब से इलेक्ट्रॉन्स को एब्जॉर्ब कर लेता है या फिर रिलीज़ कर देता है। तो उस केस में क्या हो गया कि एक एटम जो है वो आयंस में कन्वर्ट हो जाता है। अगर इलेक्ट्रॉन एब्जॉर्ब कर लिया तो वो कन्वर्ट हो जाएगा नेगेटिव आयन में, और अगर इलेक्ट्रॉन एमिट कर दिया इसका मतलब वो पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इस आयन वाले फॉर्म में रहने पे वो जो स्टेट बनती है ना किसी भी मटेरियल की, उस स्टेट को बोलते हैं प्लाज्मा स्टेट। तो ये एक्सेसिव हीट की वजह वहाँ पर प्लाज्मा स्टेट में मटेरियल अवेलेबल रहता है, कहाँ पर, सन सरफेस पर भी, और वैसा ही कुछ मटेरियल अवेलेबल होगा इस फ्यूजन रिएक्शन में। तो ऐसे में ये इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने का प्रोसेस जो है वो बड़ा थोड़ा सा डिफिकल्ट है। इसके अलावा बेनिफिट बहुत है इसके। पहला तो कितनी एनर्जी प्रोड्यूस हो जाएगी, अब 5 सेकंड में आप देख लो कितनी मेगावाट, 11 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर दी। कार्बन एमिशन बिल्कुल नहीं है यहाँ पर, मटीरियल है रॉ मटेरियल, वो मतलब बहुत ही सफिशिएंट सप्लाई उसकी अवेलेबल है, और रेडियो एक्टिव वेस्टेज की भी टेंशन नहीं है, क्योंकि फिशन में तो क्या होता है, यूरेनियम को आपने स्ट्राइक करवाया किसी न्यूट्रॉन से और वो फिर बाद में एनर्जी रिलीज करेगा, कुछ वेस्टेज क्रिएट करेगा। यहाँ पर तो आप कुछ कंस्ट्रक्ट कर रहे हो, बना रहे हो, तो इस केस में वेस्टेज की भी टेंशन नहीं है और सेफ भी कंसिडर किया जाता है। तो इसके लिए देखो ऑलरेडी 35 कंट्रीज के द्वारा एक एक्सपेरिमेंट में काम किया जा रहा है जिसका नाम है international thermonuclear experiment reactor ITER।
ठीक है, जो कि फ्रांस के सदर्न रीजन में डेवलप किया जा रहा है। इसमें 35 कंट्रीज़ की कोलैबोरेशन है और इसमें मेन जो पार्टनर कंट्रीज़ हैं वो हैं 7, और उन 7 कंट्रीज़ में से एक इंडिया है, बाकी 6 कौन से हैं? एक तो यूरोपियन यूनियन, इसके अलावा United States, Russia, Japan, South Korea और चाइना। ये सब मिलकर के अपने हिसाब से काम कर रहे हैं कि कैसे भी करके न्यूक्लियर फ्यूजन को हम प्रैक्टिकली अप्रोच में लेकर के आ जाएं तो इलेक्ट्रिसिटी आसानी से और कम से कम वेस्टेज के साथ प्रोड्यूस किया जाना पॉसिबल हो पाएगा। इसके अलावा बहुत सारे स्मॉल स्केल फ्यूजन रिएक्टर्स हैं वो रिसर्च के लिए ऑलरेडी यूज़ किए जा रहे हैं, ठीक है, जैसे कि Culham centre for fusion energy जो कि ऑक्सफोर्ड इंग्लैंड के बाहर की तरफ लोकेटेड है ना, ठीक है, वहाँ पर ये अभी आपने देखा ये जो ब्रेक थ्रू मिला है यूके के साइंटिस्ट को वो यहीं पर मिला है, Culham centre for fusion energy, जिसमें 11 मेगावाट इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर दी गई जस्ट 5 सेकंड के पीरियड में। ITER प्रोजेक्ट की अगर बात करें तो देखो ये बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसमें कैसे भी फोकस करके हाइड्रोजन के जो न्यूक्लीज हैं जैसे कि ड्यूटेरियम और इसके अलावा ट्राइटियम, इनको सेटल करके हीलियम बनाया जाए और उससे क्या होगा, इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी और फिर कार्बन फुटप्रिंट भी नहीं है तो क्लाइमेट चेंज के हिसाब से भी हमारी एनर्जी रिक्वायरमेंट्स हैं वो पूरी हो पाएंगी। तो इसमें ITER प्रोजेक्ट है ना, इसमें 1985 से काम किया जा रहा है। इंडिया का इसमें ज्वाइनिंग हुई थी 2005 में। ये प्रोजेक्ट जो है इतना आगे एक्सटेंड होता चला जा रहा है क्योंकि प्रैक्टिकलिटी देखी जाए ना तो अभी तक इसको कहते हैं ना कि ऑपरेशन में लाना बहुत मुश्किल हो पा रहा है, जैसे कि हमने डिफिकल्टीज ऑलरेडी डिस्कस कर ली। तो ऐसे में 2035 तक जहाँ तक ये ऑपरेशन में आ पाएगा, तो अभी तो कई दशक और बीतने वाले हैं प्रॉपर फंक्शनिंग में आना कि न्यूक्लियर फ्यूजन के बेसिस पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाए। इंडिया ने ITER को 2005 में ज्वाइन किया था, ये बता ही दिया। और ITER की कैपेसिटी कितनी होगी, 500 मेगावाट की। तो फिर उसके बाद में देखो जब ये ITER की टेक्नोलॉजी यहाँ पर रिसर्च होगी ना, उसके बाद में टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट और फिर बाद में डिप्लॉयमेंट होगा ना, तब जा कर के ये फ्यूजन रिएक्टर्स डेवलप तैयार का इनका प्रॉपर डेवलपमेंट हो सकेगा। आज जिस तरीके से फिशन का प्रोग्राम है, जैसे न्यूक्लियर एनर्जी जो प्रोड्यूस होती है ना, वो नाभिकीय विखंडन दैट मीन्स फिशन के बेस पे होता है, नाभिकीय संलयन नहीं, दैट मीन्स ना कि नाभि जो न्यूक्लियस न्यूक्लियर फ्यूजन है उस पर अभी भी हम काम नहीं कर पा रहे हैं, वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है जो कि सन सरफेस पे होता है। इसके कारण हमने देख ही लिया। इंडिया की तरफ से जो कोलैबोरेटिंग इंस्टीट्यूशन है that is institute for plasma research in Ahmedabad, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर ही काम कर रहा है, वो इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेटिंग मेंबर है, ठीक है। तो देखने वाली बात है आउटकम कब क्या निकलता है ITER का। फिलहाल तो एक ये ब्रेक थ्रू मिला है, कहाँ के, ये वाला सेंटर आ गया आपके सामने, Culham centre for fusion energy, जो कि ऑक्सफोर्ड इंग्लैंड में लोकेटेड है। ओके, आगे चलते हैं।
देखो नेक्स्ट आर्टिकल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना सही है कि इंडिया की तरफ से अभी जो Winter Olympics में पार्टिसिपेट करने गए हुए थे, जिनका नाम है स्की, अ, स्कीयर आ-, आरिफ खान, जो स्नो पे वो स्लाइड करते हैं ना दो ब्लेड्स पे चलते हुए, वो स्कीयर हैं, ठीक है। तो ये आरिफ खान है, तो बीजिंग Winter Olympics में इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेट करने के लिए गए और ये स्कीइंग जो स्कीइंग होती है ना कंपटीशन, उसके दोनों फॉर्मेट्स में इनको अब एक तरीके से अप्रूवल मिला है पार्टिसिपेट करने का, ठीक है। तो ऐसे में ये इंडिया के पहले, अ, आप कह सकते हो विंटर ओलंपियन हैं जिनको कि अपने ही गेम में पार्टिसिपेट करने के जो दो अलग-अलग फॉर्मेट है दोनों के लिए अप्रूवल मिला है, ठीक है। इसके अलावा ऐसी बात नहीं है कि इंडिया की तरफ से कोई ओलंपियन पार्टिसिपेट नहीं करने गया Winter Olympics में, पहले भी बहुत पार्टिसिपेशन हुआ है, पर मुद्दा क्या है कि ये दो इंपॉर्टेंट इवेंट्स में पार्टिसिपेट कर रहे हैं जो कि स्कीइंग से रिलेटेड है, ठीक है। तो इसलिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। बाकी तो इसमें बता दिया गया है how it's played something. तो एल्पाइन स्कीइंग है जिसमें down hill, super G, alpine combined, slam, slalom, giant slalom, इस तरीके के कंपटीशन में डिवीज़न होता है। पांच डिफरेंट इवेंट्स होते हैं, उनमें से दो के लिए ये क्वालिफाई कर गए हैं, ठीक है ना, यही चीज़ बताई जा रही है। फिर आगे ये बताया जा रहा है स्लेलोम स्कीइंग जो होती है उसको 1922 में अर्नोल्ड लुन के द्वारा, जो कि ब्रिटिश नेशनल स्की चैंपियनशिप के लीडर रहे, उनके द्वारा अप्रूवल रेटिफाई किया गया। इस तरीके की चीज़ें बताई जा रही है, ठीक है ना। और आप देखोगे Winter Olympics ऑफ 1936 में स्कीइंग को, जो कि जर्मनी में हुए थे, उस टाइम पर इंडक्ट, मतलब वही आ गया, हिटलर, हिटलर का टाइम था ये, उस टाइम पर स्कीइंग को अलाउ कर दिया गया था। ये चीज़ें बताई जा रही है इसमें, ठीक है। स्लेलोम एक तो ये हो गया स्लेलोम, ये बेसिकली शॉर्टर डिस्टेंस की होती है, इसमें दो इवेंट हो गए, ठीक है। टेक्निकली चैलेंजिंग रहता है इसमें, ठीक है। तो गेट्स जो होते हैं जिनसे पास करना होता है स्कीयर को, वो थोड़े छोटे होते हैं, इस तरीके की सिचुएशन इसमें बताई हुई है, ठीक है। तो आरिफ खान यहाँ पर आप देख सकते हो, ये इंडिया की तरफ से पार्टिसिपेंट। वैसे इनका स्टेटस वर्ल्ड चैंपियनशिप में इनका रैंक चल रहा था फोर्टी फिफ्थ, तो इनका ये कहना था कि अगर मैं टॉप थर्टी में भी आता हूँ ना ओलंपिक्स में तो मेरे लिए बहुत बड़ा अचीवमेंट होगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ बताई जा रही है। और शायद इनका ऐसा ही कुछ ट्वेंटी फोर्थ समथिंग ऐसा कुछ रैंक रही थी, ओवरऑल ध्यान नहीं है मुझे इसका। तो ये था मेन मुद्दा Explained page का बारह तारीख का। आगे चलते हैं। फिर आगे जो फ्रंट पेज पे न्यूज़ है उनमें कुछ ऐसा है कि क्वाड की जो मीटिंग हुई थी ऑस्ट्रेलिया के द्वारा जो होस्ट की गई थी फॉरेन अफेयर मिनिस्टर्स की मीटिंग, उस मीटिंग में हमारे फॉरेन अफेयर मिनिस्टर भी गए थे। तो इंडिया ने देखो चाइना के लिए तो सीधा कह दिया कि ये बोलो बहुत ज़्यादा अपनी तरफ से यूनिलेटरल कदम उठा रहा है, एग्रेशन दिखा रहा है। यूक्रेन वाले मुद्दे पर इंडिया ने कोई कमेंट किया नहीं, और म्यांमार वाले मुद्दे को लेकर के ये कह दिया कि भाई हम कंसर्न्ड है कि जल्दी से जल्दी वहाँ पर डेमोक्रेसी री इंस्टॉल हो, सिचुएशन है वो नॉर्मलाइज हो। तो ये चीज़ यहाँ पर बोली गई थी, ज़्यादा कुछ इतना इंपॉर्टेंट रहा नहीं। इसके आगे अगर आप देखें यहाँ पर आप देख सकते हो कि बिहार जो है वो टनल्स को स्कैन कर रहा है। कारण क्या है कि बिहार में इलिसिट लीकर, लिकर जो कच्ची शराब होती है ना, उसको कंज्यूम करने से बहुत से लोगों की डेथ हो रही है, ठीक है ना। तो उस केस में ये पता किया जा रहा है कि वेस्ट बंगाल, यूपी, इसके अलावा नॉर्थ में नेपाल, बोले इनके साथ में अंडरग्राउंड टनल्स बनाई हुई है जिनके थ्रू स्मगलिंग हो रही है वाइन की, ठीक है, लिकर की। तो बोलो उसको हम ट्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये भी अपने आप में एक बहुत बड़ा मैनेस है, देखो आप, ठीक है। आगे चलते हैं, इकोनॉमी पेज पे देखें 12 तारीख के, तो देखो हमारी तरफ से सीधा स्टेटमेंट है कि दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में, जैसे ट्रेड पैक्ट होता है। वैसे आपको पता है ऑस्ट्रेलिया इंडिया की तो हाईलाइट रही बातें, पर अभी आज तारीख हो रही है 20 फरवरी, तो अभी तक आपको पता ही है कि, अ, यूएई और इंडिया के बीच में फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है वो फाइनलाइज भी हो चुका है। तो अब ऑस्ट्रेलिया के साथ में भी जहाँ तक है अर्ली हार्वेस्टिंग एग्रीमेंट होने वाला है और फिर उसके बाद में आगे की चीज़ें देखी जाएगी, ठीक है ना। तो ये हो गया मुद्दा। इसके आगे देखते हैं वर्ल्ड पेज पे एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, वो ये इधर देख सकते हो, कोआलाज। कोआलाज को ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने एंडेंजर्ड स्पीसी डिक्लेयर कर दिया है। तो ऐसे में कोआलास का आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कि आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसमें क्या स्टेटस है। ये एंडेंजर्ड कैटेगरी में डालना ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट के द्वारा किया गया है, ना कि आईयूसीएन के द्वारा, ये थोड़ा आप ध्यान रखें। तो इसमें देखो अभी रिसेंटली ज़बरदस्त तरीके से कोआलास की पॉपुलेशन में डिक्लाइन देखने को मिला है ऑस्ट्रेलिया में। तो ऐसे में वहाँ पर क्या-क्या ऐसे इंसिडेंट हुए हैं, जैसे कि एक तो ड्रॉट्स, एक हो गया बुश फायर, वहाँ पर जंगलों में आग लगना, बहुत सारी बीमारियाँ फैलना और हैबिटाट लॉस, डेवलपमेंट के नाम पर बहुत ज़्यादा जंगलों को काटा जा रहा है, तो इसकी वजह से कोआलास को रहने की जगह नहीं मिल रही है। तो ऐसे में इनकी बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन डिक्लाइन कर गई। तो ऐसा कहा जा रहा है कि अगर यहाँ पर पॉपुलेशन को कंजर्व करने के लिए एफर्ट्स नहीं लगाए गए तो 2050 आते आते 2050 आते आते बोले ज़बरदस्त तरीके से ये डिक्लाइन एक्सटिंक्ट ही हो जाएगी ये पॉपुलेशन। तो ऐसे में अब ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने इसको एंडेंजर्ड डिक्लेयर कर दिया ना, तो अब गवर्नमेंट अपनी तरफ से एफर्ट्स लगाएगी इनकी पॉपुलेशन को रोकने के लिए कि कैसे भी करके डिक्लाइन ना करे, ठीक है। बाकी आपको पता ही है ये वाला मुद्दा तो कि आपको पता है कि, अ, अमेरिका ने 9/11 डैमेज के बाद जो नुकसान हुए थे 9/11 अटैक के बाद में, उसके बाद में अभी 20 साल तक लगातार वहाँ पर फाइट की, 20-21 साल तक अफ़गानिस्तान में, पर आओ, फिर क्या रहा, तालिबान ने फिर से अपनी पकड़ बना ली। तो ऐसे में अब अमेरिका क्या कर रहा है कि अफ़गानिस्तान का जो पैसा है, अफ़गानिस्तान के बैंक का पैसा जो कि, अ, यूएसए में डिपॉजिटेड है, बोलो उसमें से हम सात बिलियन डॉलर रुपी डॉलर्स हैं वो हम हमारे लिए कॉम्पनसेशन के तौर पे यूज़ करेंगे। तो इसका क्रिटिसिज्म भी बहुत हो रहा है, इवन अफ़गानिस्तान के लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रोटेस्ट भी किया है इसके लिए। दूसरा इधर अफगानिस्तान पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का रोना अभी चल ही रहा है कि भाई यूएसए ने तो हमेशा पाकिस्तान को यूज़ किया है, चाइना हमेशा हमारी हर परिस्थिति में हमारा साथ देता रहा है। चलो जी अच्छी बात है।
इसके अलावा सऊदी अरब ने तीन बिलियन डॉलर की हेल्प दी है पाकिस्तान को, पर कहा है कि एक साल के अंदर अंदर हमें रिटर्न कर देना भाई पैसे। ठीक है जी। अफगानिस्तान में क्राइसिस बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में यूनाइटेड नेशन के द्वारा एक नोट रिलीज़ किया गया है कि अब नए तरीके से यूनाइटेड नेशन जो है वो अफगानिस्तान के लोगों की हेल्प करेगा। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें थी, वो देख लिया हमने। अब इधर देखो ये बुर्किना फासो, ठीक है, ये बुर्किना फासो जो एक अफ्रीकन कंट्री है, वेस्ट अफ्रीकन कंट्री, उसने म्यांमार में जो जुंटा रूल है ना, म्यांमार के जुंटा रूल को एक्सेप्ट कर लिया है और म्यांमार के जुंटा लीडर उनको प्रेसिडेंट, मतलब वहाँ पर म्यांमार नहीं सॉरी, वहाँ पर भी एक तरीके से जुंटा रूलिंग चल रही है अपने ही वहाँ पर जुंटा लीडर कर्नल पॉल हेम्श, यहाँ पे नाम दिया हुआ है, मैं बता देता हूँ एक सेकंड थोड़ा जूम करके। आ, ये देखो, leader of Burkina Faso junta, वहाँ की मिलिट्री का लीडर है कर्नल पॉल हेनरी सैंदाओगो दामीबा, ठीक है, उसको प्रेसिडेंट डिक्लेयर कर दिया गया है। तो ये हो गया जी यहाँ पर एक और, ओके, बस यही था मेन मेन चीज़ें। बाकी तो मैक्रो हम कोविड टेस्ट नहीं कराएंगे, कोई चीज़ें हैं नहीं इंपॉर्टेंट। तो देखो ये तो होगी बारह तारीख की, अब तेरह तारीख की न्यूज़ है उस पर नज़र डाल लेते हैं। देखो तेरह तारीख का संडे था, तो उसमें जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ थी एक तो यही वही कोड वाला स्टेटमेंट, इसको हम ज़्यादा नहीं देखेंगे। मेन जो मुद्दा है हमारा डिस्कशन का वो रहेगा एक तो ये कि देखो आयुष्मान भारत स्कीम को प्रॉपरली इंप्लीमेंट करने के लिए केंद्र सरकार के द्वारा एफर्ट्स लगाए गए कि जो राशन कार्ड से संबंधित इन्फॉर्मेशन है या आधार कार्ड से संबंधित जो इन्फॉर्मेशन है ना, वो शेयर कर ली जाए नेशनल जो हेल्थ अथॉरिटी है उसके साथ में, जिससे कि एकदम प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन हो सके आयुष्मान भारत स्कीम का, जो कि एक तरीके से हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। तो इसमें देखो स्टेट्स ने अपनी तरफ से डिनाई कर दिया, बोला यहाँ पर एक प्रिवेसी का जो मुद्दा है ना वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा। तो ये चीज़ हम थोड़ा सा हम डिटेल में समझते हैं। तो स्टेट्स का सीधा कहना था कि भाई प्रिवेसी कंसर्न है, हम जल्दी से इंफॉर्मेशन शेयर नहीं करेंगे, जैसे कि आधार डिटेल्स वो शेयर, और दूसरा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंडर में जो आधार के बेस पे जो एक्सेसिबिलिटी है, लोग अनाज जो लेते हैं वो वो हम शेयर नहीं करेंगे डेटा हमारा किसके साथ में, नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के साथ में। ठीक है, तो ऐसे में जो स्टेट्स हैं, यूटीज़ हैं, उनसे रिक्वेस्ट की थी एनएचए ने, पर मना कर दिया गया। ठीक है, क्योंकि एनएचए जो है इसका ये कहना है कि जो आयुष्मान भारत स्कीम है, आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना, इस स्कीम को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो डेटा चाहिए उस डेटा में हमारे पास में कमियां हैं। कारण कि हम सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस पे अगर रिलाई करते हैं जो कि 2011 में कंडक्ट हुई थी, बोलो उसमें बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज हैं, बहुत सारा डेटा मिस है। जबकि अगर हम पीडीएस स्कीम के तहत में या नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जो आधार कार्ड के बेसिस पे जो डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है ना अनाज का, बोलो वहाँ पर इन्फॉर्मेशन हमें एक्यूरेट मिल जाएगी, तो वो इन्फॉर्मेशन अगर हमें मिल जाए तो प्रॉब्लम नहीं होगी। बट वही चीज़ आपको पता है कि अभी तक इस चीज़ के अप्रूवल के लिए स्टेट्स ने मना कर दिया है। तो मुद्दा क्या है आपके लिए कि जो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है ना, इसके बारे में आप एक बार ज़रूर पढ़ोगे। इसके आगे अगर देखें इसके पहले भी, इसके पहले भी अलग-अलग डिपार्टमेंट, गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट हो या फिर जो अलग-अलग मिनिस्ट्रीज़ हैं, उनको डेटा एक्सेस करने के लिए UIDAI ने अप्रूवल दे दिया था। तो इसके लिए देखो पहले ही सरकार ने अपनी तरफ से अमेंडमेंट किए थे और अक्टूबर 2021 में ऐसा कर दिया था कि UIDAI, ठीक है, उसने अलाउ कर दिया था कि गवर्नमेंट के जो डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं उनको आधार बेस्ड जो डेटा है वो शेयर किया जाएगा, जिसके बेसिस पे वो टारगेटेड डिलीवरी कर सके, कोई भी फाइनेंशियल स्कीम हो, सब्सिडी दे देनी हो, कोई बेनिफिट देने हो, कोई सर्विस प्रोवाइड करनी हो, तो इसके लिए Aadhaar targeted delivery of financial and other subsidies benefit and services act 2016 को प्रॉपर इंप्लीमेंट करने के लिए सरकार के अलग-अलग डिपार्टमेंट्स के साथ में UIDAI ने डेटा शेयर करने के लिए अपनी तरफ से अक्टूबर 2021 में अप्रूवल दे दिया था। अब इसी चीज़ को कंटिन्यू करते हुए सरकार जो है वो चाह रही है कि जो आधार का डेटा है वो नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के साथ में भी शेयर हो जाए, तो जो बेनिफिशियरीज बच रहे हैं ना उनको भी कवर कर लिया जाए, जो एलिजिबल बेनिफिशियरीज हैं। तो देखो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना स्कीम जो है वो लॉन्च हुई थी 2018 में। एम क्या था कि हेल्थ कवर प्रोवाइड करना 5 लाख तक का एक फैमिली को एक साल के लिए सेकेंडरी और टर्शरी केयर हॉस्पिटलाइजेशन के लिए। तो ऐसे में लगभग 10.74 करोड़ पुअर्स जो हैं, वल्नरेबल फैमिलीज हैं, वो कवर्ड हो गई इसमें। तो अब हर फैमिली में 5 बंदे भी मानो तो एवरेज कितना निकल के आता है, 50 करोड़ से ज़्यादा लोगों को इसमें कवरेज मिल रहा है। तो ये बेनि-, ये स्कीम की भी डिटेल हमें यहीं पे मिल गई। इसके अलावा अगर देखो तो बेनिफिशियरीज़ को जो इंक्लूड किया जाता है प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना में, उसमें ये देखा जाता है कि फैमिली कितना डिप्राइव्ड है, मतलब कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम है उनको, या ऑक्यूपेशन क्या है, किस तरीके के काम में वो लगे हुए हैं। और सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस 2011 के हिसाब से देखा गया अर्बन और रूरल दोनों एरियाज में। पर अब सरकार को प्रॉब्लम आ रही है सोशो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के बेसिस पे प्रॉपर डेटा अवेलेबल नहीं होने की वजह से। तो ऐसे में नेशनल हेल्थ अथॉरिटी को ये टास्क दी गई थी कि आप प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना को जो है वो प्रॉपरली इंप्लीमेंट करोगे। पर मुद्दा क्या आ जाता है कि बहुत सारे मिडिल क्लास के ऐसे लोग जिन लोगों को एक्सेसिबिलिटी नहीं मिल रही है, that means कहने का मतलब मिसिंग मिडिल क्लास, लगभग 40 करोड़ के लगभग ऐसे लोग हैं जो कि अभी फैसिलिटी नहीं ले पा रहे हैं इस प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत। तो नीति आयोग ने अपनी तरफ से इस ये रिकमेंडेशन दी थी कि भाई नेशनल हेल्थ अथॉरिटी जो है ना वो डेटा एक्सेस कर ले आधार बेस, जो कि फूड सिक्योरिटी एक्ट के लिए हेल्प में आता है, ठीक है ना। तो ये है पूरा मुद्दा जिसको हमें देखना था। आगे चलते हैं। पी चिदम्बरम जी का जो आर्टिकल है फिर से बजट पे ही है, तो इसको अगर आपने देख लिया हो तो ठीक है, नहीं देखा हो तो आप खुद से एक बार देख लेना, ठीक है। आगे चलते हैं। फिर वर्ल्ड पेज पे अगर नज़र डालें तो एक तो ये न्यूज़ है कि नासा का जो नया स्पेस टेलीस्कोप, जिसको हमने बोला था जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप, उसने फर्स्ट स्टार जो है वो डिटेक्ट कर लिया है, दैट मीन्स प्रॉपर फंक्शनिंग में आ गया है। ये देखो हबल टेलीस्कोप को की जगह पे गया है। वैसे हबल टेलीस्कोप काम कर रहा है अभी भी, ठीक है, पर उसको रिप्लेस करने के लिए गया है जेम्स वेब। जेम्स वेब के बारे में हम ऑलरेडी पहले कर, जेम्स वेब, वेब नहीं वेब, उसके बारे में हम ऑलरेडी देख चुके हैं। इसके अलावा यूएसए का ये कहना है कि इंडिया जो है वो चाइना की वजह से बहुत सारे चैलेंजेस का सामना कर रहा है, बेशक हम कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखो ये वॉल्केनिक स्टॉर्म, देखो इटली में सिसिली करके आइलैंड है, ठीक है, वहाँ पर माउंट एटना है, ठीक है, वहाँ पर ये वॉल्केनिक इरप्शन हुआ है, ठीक है। तो ये लोकेटेड कहाँ पर है, इटली का अगर आप मैप देखोगे ना, ठीक है, तो उसमें मेडिटेरेनियन सी की हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना, तो वहीं पर लोकेटेड है नॉर्दर्न मेडिटेरेनियन सी, इटली के पास में सिसिली, वहीं पर है ये माउंट एटना, ठीक है। तो चलिए ठीक है, आपने बेसिक्स अगर पढ़ लिए हैं तो माउंट एटना के बारे में बताओ कि माउंट एटना जो है वो कौन से टाइप के वॉल्केनिक क्लासिफिकेशन में आप इसको पुट करते हो, ठीक है। तो ये हो गया मेन मेन। इकोनॉमी पेज पे अगर नज़र डालें तो ये कुछ इतनी इंपॉर्टेंट मुझे कुछ लगा नहीं यहाँ पर जिसे हमें डिटेल में देखना हो, ठीक है जी। बस ये है इंडिया यूएस के बीच का जो ट्रेड है ना वो राइज हुआ है। 2020 का जो फाइनेंशियल ईयर था ना उसमें 78 बिलियन डॉलर के बीच में ट्रेड था इंडिया यूएस के बीच में, जो कि बढ़ कर के 113 बिलियन डॉलर का हो चुका है इंडिया यूएस का ट्रेड 2021 के साल में, ठीक है। तो इस डिस्कशन में जो हमारा बचा हुआ पोर्शन था वो भी कवर हो गया है। Thank you very much for watching this video, और बाकी हमारा अब रेगुलर रहेगा ही कल वाला जो है, ठीक है, मंडे से। Thank you very much.